वेलकम बेक तो माइ चैनल आज मैं आपको जाम सूट की कटिंग अड स्टिचिंग बताऊंगी यह मैंने टू मीटर फैबरिक लिया है अभी मैंने इसको लैंथवाइस कार्ट के टॉप के हिसाब से और फॉर फोल्ड में मैंने इसको रखा हुआ है यह फॉर फोल्ड में रख इसकी जो फिर्थ लिया है तोल्डल यह फ़्ोर फोल्ड में एसकी width 10.5 inch है इसकी जो शौल्डरLa इन विर्थ लिया है वह भी 5.5 inch है इसकी जो आप हो लिये हैं वह भी 5.5 inches रख का यो और इन तल इन इसकी जो नायक विर्थ है वह भी 2.5 19 horrASON है और नाक पीड ़िप जो है वो 2 inches का है ये एक छोटी बच्ची के लिए बना रहे है उसका jump suit की cutting and stitching है अब हम इसके armhole पे कुमाव देकर गोल बना लेंगे इसको और इसकी जो chest की width है वो 8 inches है जो waist की है वो 7 and half inches है अब हमने इसमे 1 inches की marking ले ली है और इसको marking से cut कर देंगे cut करने के बाद अपन इसको open करेंगे open करने के बाद इसका जो front का part है उसमें भी neck की cutting कर लेंगे sorry back part में अब इसके दोनो पार्ट्स देखिए इस तरीके से cut हो गए है अब इसका back part लेंगे और इसके middle में center neck से cutter लगा लेंगे यहां पर हम अपनी zip attach करेंगे अब यह देखिए मैंने नीचे प्लाजो का भी कपड़ा काट के रख लिया है और जो इसकी length है वो measurement आप देख लीजिए जो इतनी भी आपकी length है उतनी लीजिए नीचे से एक inches आप इसको बढ़ा दीजिए तब फोल्ड करने के लिए है और इसकी जो width है वो आपकी जो top part के width है आप उतनी ही लीजिए मैंने जो अपनी width ली है 9 inches उसमें length sorry उसमें 2 inches का curve दिया है उसके बाद आप इसको ऐसे shape में दे दीजिए इंचे आप इसको थोड़ा सा अंदर को कर दीजिए उसके cut कर लीजिए इसका front का part लिया है इसमें हमने किसी बुकरम को attach नहीं किया है इसमें सीधे lining वाले कपड़े पर हमने जो इसे बुकरम पर neck cut दे है वैसे ही lining वाले कपड़े पर neck cut की तयार कर दी है और इसको पहले में पीछे उल्टी तरफ attach कर रहा है कुल्टी तरफ stitch करने के बाद इसको आगे की तरफ front की side पलट दिया है और इसे पलटने के बाद ऐसे इसको यहां से stitch कर देंगे stitch करने के बाद यह देखिए और अब हम इसके zip attach करते हैं देखिए मैंने एक तरफ की zip attach करके रखी है यहां पर ऐसे शिलाई फिरती है मैंने तो यह इस तरीके से यहां पर attach हो गई है अब हम और इसके ऊपर से भी एक stitch कर देंगे जिससे इसकी finishing अच्छी आएगी और यह अपनी जगे बैठ जाएगी अब दूसरी तरफ भी attach करने के लिए इस तरीके से हमने इसको लटा करके रखा और हम zip के साथ इसको एक तम बराबर करके और ऐसे शिलाई लगा देंगे उसके बाद हम इसको ऐसे पलट देंगे और यह attach हो जाएगा इसके बाद इसकी उपर बैठने वाली सिलाई लगा देंगे देखिए इस तरीके से यहाँ मैंने इसमें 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 लगा दी है और हमारी यह zip अटेच हो गई और जो उपर extra zip थी वो हमने कट कर दी है देखिए पीछे से और आके से दोनों तरफ से इस तरह की दिख रही है इसमें यह हमारा back का part complete हो गया है यह हमारा front का part complete हो गया है top part अब उसके बाद हम हमारे plazo की stitching करेंगे plazo की stitching के लिए सबसे पहले हम इस तरीके से दोनों तरफ जो कर्व हैं वो दोनों तरफ उपर से कर्व तक से लाई कर लेंगे उसके बाद बीच से ऐसे उठा के ऐसे कर देंगे देखिए मैंने यह पहले से stitch करके रखा था आपको बताने के लिए और देखिए इस तरीके से हम ठीक कर लेंगे इसको और हमारा plazo कर देखिए अब हम जो बैक पार्ट की नैक है वह भी बिटा देते हैं वह भी सिंपल उसी फैब्रिक से उपर पीछे की तरफ से अटेच कर लो या फिर आप फ्रंट साइड से जहां से भी अटेच करना सकते हैं अब यह हमारा plazo का है तो मैंने नीचे आप एक इंच की डेर इंच की दो इंच की आप जिस तरीके से जितनी चौड़ी चाहते हैं उसे इसाब से अपनी स्ट्रिप काट सकते हैं लेकिन जो विर्थ है वो उतनी होनी चाहिए जितने plazo के bottom की विर्थ है आप इसे कट कर दिये जिस तरीके से इसको उपर की तरफ सेल दीजिए देखिए यह मैंने सेल दिया है और यह हमारा जम सूट जो है तल तयार हो गया है यहां मैंने बीच में जो ती नीचे step attach करने के बाद plazo में stretching कर दी है उसके दोनों likes में यह मैं आपको सुधा करके बता रही हूं कि यह कि इस तरीके से तयार हो क्या है और कैसा लग रहा है आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके का दिखेगा अब जो bottom वाला पार्ट था प्लाजो वाला और जो top वाला पार्ट था उन दोनों को आपस में join कर दिया है कुछ नहीं है simple एक stitch से बीच में दोनों पार्ट को ओल्टे रखके stitch कर देना है वो दोनों पार्ट जोड जाएंगा मैंने इसको थोड़ा सा और अच्छा बनानी के लिए इसमें एक बैल्ट भी अटेच कर दिया है यह मेरे पास एक fabric बड़ा था इससे मैंने इसके लिए एक बैल्ट बना दिया है इस तरीके से यह पूरा जो jump suit है तयार हो गया है मैंने इसमें फ्रिल्स भी अटेच कर दी हैं शूल्डर के बीच बीच से मेज़ा करके इसमें फ्रिल्स अटेच करती हैं और उपर से बैटने वाली सिलाई लगाती है जिससे अच्छे से बैट जाएं अपनी जगे पे इस तरीके से देखे आप यह इसका बैल्ट भी इसमें जोइन कर दिया है मैंने और यह हमारा जैमसूर बनके तैयार हो किया है थैंक्यू